ये वीडियो कुछ कमेंट्स की रिक्वेस्ट पे हमने प्रिपेयर किया एक model paper health sanitary inspector, जो कि आईटीआई का ही एक ट्रेड होता है, उसी का एक मॉडल पेपर है। आपका भी अगर कोई रिक्वेस्ट है, किसी ट्रेड से आप हैं और उसका आपको मॉडल पेपर चाहिए चैनल पे, तो आप कमेंट में हमको बताइएगा, हम उस पर भी जल्दी से जल्दी मॉडल पेपर बनाने की कोशिश करेंगे। ऑलरेडी हम instrument mechanic, electronic mechanic, RAC और एक ट्रेड है आपका जो आ, पेंटर जनरल, उसका हम ऑलरेडी मॉडल पेपर प्रिपेयर कर रहे हैं, जल्दी ही प्रिपेयर हो जाएगा। तो स्वागत है आप सभी का Tech Study ITI इस चैनल में। आइए शुरू करते हैं वीडियो को बिना किसी डिले के। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। और एक रिक्वेस्ट है आगे बढ़ने से पहले, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट से ही यूट्यूब इस वीडियो को आगे प्रमोट करता है, जिससे और लोगों तक भी ये वीडियो पहुँचती है। तो यहाँ पे 40 क्वेश्चंस होंगे टोटल, चालीसों का हम लोग यहाँ पे आंसर देखेंगे। और अगर आप इस ट्रेड से हैं तो आप इसको ज़रूर देखिए, आपके लिए ये बहुत बेनिफिशियल होने वाला है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन है यहाँ पे, which type of insecticide is a Paris green. Paris green किस प्रकार का कीटनाशक है? तो पेरिस ग्रीन किस तरह का कीटनाशक है? चार ऑप्शन है आपके, फ्यूमिगेंट, रिपेलेंट, स्टमक पॉइजन या कॉन्टैक्ट पॉइजन। ठीक है, कॉन्टैक्ट पॉइजन यानी स्पर्श का जहर। तो जो पेरिस ग्रीन होता है वो क्या होता है आपका कॉन्टैक्ट पॉइजन होता है। ये कुछ इस तरह के डब्बे में आपका आता है, आप देख रहे हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर दो है, fenthion is a brown liquid smelling slightly off. जो फेंथियोन है एक भूरे रंग का क्या है, लिक्विड है। ये भी क्या है आपका एक लिक्विड है जो जिसमें एक गंध आती है, किस तरह की, गार्लिक यानी लहसुन की, ओनियन यानी प्याज की, जिंजर यानी अदरक की, या टर्मरिक यानी हल्दी की। तो फेंथियोन जो है एक भूरे रंग का लिक्विड होता है, उसमें आपके गार्लिक यानी लहसुन की स्मेल आती है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, देखिए, what is example of water soluble vitamin. ऐसे विटामिन का आपको नाम बताना है जो पानी में क्या हो, घुलनशील हो। Vitamin A, vitamin D, vitamin B या विटामिन ई। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका विटामिन बी। जो विटामिन बी होता है ये वाटर सॉल्युबल विटामिन होता है। क्वेश्चन नंबर फोर आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, how many days one dietary cycle completed in diet survey. एक डाइट सर्वे में जो डाइटरी साइकिल यानी आहार चक्र है वो कितने दिनों में पूरा होता है? एक दिन में, तीन दिन में, सात दिन में या तीस दिन में? तो जो डाइटरी साइकिल होती है वो आपकी होती है सेवन डेज की। ऑप्शन सी सेवन डेज आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, which of the following is not a source of ground water contamination. इसमें से कौन सा भूजल संदूषण का स्रोत नहीं है, ग्राउंड वाटर कंटेमिनेशन का सोर्स नहीं है? एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स यानी कृषि उत्पाद, लैंडफिल्स यानी भूमि का भराव, अंडरग्राउंड वाटर स्टोरेज टैंक भूमिगत जल भंडारण टैंक, या इंडस्ट्रियल लिक्विड वेस्ट प्रोडक्शन या औद्योगिक तरल अपशिष्ट उत्पादन। तो यहाँ पे जो ग्राउंड वाटर कंटेम मतलब ऐसे सोर्स जो ना हो जो कि क्या करता हो, ग्राउंड वाटर को कंटेमिनेट करता हो। तो यहाँ पे जो अंडरग्राउंड वाटर स्टोरेज टैंक है ये ग्राउंड वाटर को कंटेमिनेट नहीं करता है। बाकी जैसे कृषि प्रोडक्ट हैं, कीटनाशक या कुछ आप डाल रहे हैं ग्राउंड वाटर में वो जाके एब्जॉर्ब होता है, लैंड फिल्स ये भी करता है, साथ में इंडस्ट्रियल लिक्विड्स भी जो है ग्राउंड वाटर को क्या करते हैं, कंटेमिनेट करते हैं, उसको दूषित करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स से देखिए, the test for turbidity describes what characteristics of water. Turbidity के लिए परीक्षण में पानी की क्या विशेषताएं बताई गई हैं? ऑप्शन ए ओडोर यानी गंध, option B mineral concentration of the water यानी पानी की खनिज सांद्रता, option C suspended material in the water यानी पानी में तैरती सामग्री, option D metal concentration of the water यानी पानी की धातु सांद्रता। तो जो टर्बिडिटी होता है ये है आप, आपका जो पानी में तैरती हुई सामग्री यानी सस्पेंडेड मटेरियल्स होते हैं उनके लिए ये टेस्ट यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, water pollution occurs when space are discharging into water bodies without treatment to get rid of harmful compounds. जो जल प्रदूषण तब होता है जब ट्रीटमेंट हानिकारक यौगिकों से छुटकारा पाने के लिए उपचार के बिना ही क्या करते हैं, जल निकायों में निर्वहन किया जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पे सोर्स यानी स्रोत, ऑप्शन बी है rain water, option C food items या ऑप्शन डी पॉल्यूटेंट्स यानी प्रदूषक। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा आपका पॉल्यूटेंट्स। अगर हम पॉल्यूटेंट्स को क्या करेंगे, पानी में डायरेक्टली हम डिस्चार्ज कर देंगे तो क्या होगा, उसको बिना आ, क्या करेंगे, बिना उसको ट्रीट किए तो हमारा जो पानी होगा क्या होगा, पॉल्यूटेड हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, how many types of pumps are there. Pump कितने प्रकार के होते हैं? तो आप सभी को पता है मेन रूप से जो पंप होते हैं कितने तरह के होते हैं, दो तरह के होते हैं, ऑप्शन बी टू टाइप्स, ठीक, रेसिप्रोकेटिंग एंड सेंट्रीफ्यूगल, या हम कह सकते हैं rotary pump and reciprocating pump, ठीक। अगर पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप या नॉन पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप भी दो होता है क्राइटेरिया, लेकिन यहाँ के केस में आपका वही होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है यहाँ पे, in which temperature soil develops slowly. किस तापमान में मिट्टी जो है धीरे धीरे विकसित होती है, किस तापमान में? समर यानी गर्मी में, विंड यानी हवा के टाइम पे, रेन यानी बरसाती सीजन में, या कोल्ड यानी सर्दी में। तो मिट्टी धीरे धीरे अगर डेवलप हो रही तो किस सीजन में होती है, सर्दी यानी कोल्ड में। तो ऑप्शन बी डी आपका यहाँ पे सही होगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, how many horizons are there in soil. एक मिट्टी में कितने क्षितिज हैं, हॉरिजन्स कितने होते हैं मिट्टी में? तो टोटल हॉरिजन्स होते हैं चार। वो क्या क्या होते हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, top soil, sub soil, parent rock या बेड रॉक। ये चार आपके देख रहे हैं यहाँ पे, ये चार इसके हॉरिजन या क्षितिज होते हैं किसी मिट्टी में। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, what is called for the mixture of all contents of soil. मिट्टी की सभी सामग्रियों के मिश्रण के लिए क्या कहा जाता है? मिट्टी की जो सभी सामग्री हों उनके मिश्रण को हम क्या कहते हैं? इरोजन यानी कटाव, सब्लिमेशन यानी उच्च बनाने की प्रक्रिया, डिग्रेडेशन यानी पतन, या लोम्स यानी दोमट। तो मिट्टी की अगर हम सभी सामग्री को मिला देते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, लोम्स या दोमट बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, what should be the distance between the residential area and the cremation ground. जो आपका आवासीय क्षेत्र हो और जो शमशान घाट हो उसके बीच की दूरी कितनी होनी चाहिए, मतलब कहीं पे आप आवास बना रहे हैं उससे शमशान घाट कितनी दूर होना चाहिए या शमशान घाट से आवासीय क्षेत्र कितनी दूर होना चाहिए, क्योंकि जनरली शमशान घाट पहले से होगा, आवासीय क्षेत्र बाद में डेवलप होते जा रहे हैं। तो यहाँ पे चार ऑप्शंस आपके, एटलीस्ट 200 फीट, एटलीस्ट 400 फीट, एटलीस्ट 500 फीट या एटलीस्ट 700 फीट, यानी कम से कम 700 फीट। तो आवासीय क्षेत्र और शमशान घाट के बीच की जो मिनिमम डिस्टेंस होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए, वो होनी चाहिए कम से कम 500 फीट। क्वेश्चन नंबर 13 है, leachate is a coloured liquid that comes out of. Leachate एक रंगीन तरल है जो बाहर आता है, कहाँ से बाहर आता है? सेप्टिक टैंक से, सैनिटरी लैंडफिल से, कंपोस्ट प्लांट से या एरोटे लगून से। तो यहाँ पे एरोट्स लगून जो है, चार ऑप्शंस थे आपके। ऑप्शन बी जो आपका सैनिटरी लैंडफिल, जब आप सैनिटरी लैंडफिल जो लैंडफिल कर देते हैं वहाँ से एक कलरफुल जो लिक्विड बाहर आता है उसी को हम क्या बोलते हैं, लीचेट। क्वेश्चन नंबर 14 है, waste matter coming from industries called. जो उद्योगों से आने वाला अपशिष्ट पदार्थ है उसे हम क्या कहते हैं? Trade refuse, house refuse, street refuse या स्टेबल रिफ्यूज। यहाँ पे हम उसको क्या बोलते हैं, ट्रेड रिफ्यूज, क्योंकि जो घरों से आएगा उसको हम हाउस रिफ्यूज बोलेंगे, जो सड़कों से आएगा उसको हम स्ट्रीट रिफ्यूज बोलेंगे, जो अस्तबल यानी घोड़ों का जो अस्तबल होता है वहाँ से आता है उसको हम स्टेबल रिफ्यूज बोलते हैं, एंड जो इंडस्ट्रीज से आएगा उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रेड रिफ्यूज। क्वेश्चन नंबर 15 है, which of the following colour code is not used in biomedical waste management rules 2016। Biomedical जो वेस्ट मैनेजमेंट रूल था 2016 का, उसमें कौन सा रंग जो है जैव चिकित्सा सॉरी कलर कोड वो नहीं यूज किया गया है? ब्लैक, रेड, येलो या ब्लू। यहाँ पे आपका राइट आंसर है ब्लैक, उसमें ब्लैक कलर को नहीं यूज किया गया है। क्वेश्चन नंबर 16 है, dug well latrine was first introduce in Singur West Bengal in the year of. Dug well latrine जो है सबसे पहले सिंगूर वेस्ट बंगाल में पेश की गई थी किस साल? 1940-41, 1840 1841, 1949 से 1950 या 1930 से 1931। यहाँ पे आपका राइट आंसर है 1949 टू 1950। इसके बीच में क्या सिंगूर जो वेस्ट बंगाल में एक जगह है वहाँ पे ये इंट्रोड्यूस की गई थी। क्वेश्चन नंबर 17 है, depending upon their use the traps may again be of. उनके उपयोग के उपयोग के आधार पे जो ट्रैप हैं वो कितने प्रकार के हो सकते हैं? तो उपयोग के आधार पे जो ट्रैप्स होते हैं वो होते हैं टोटल 3 प्रकार के, आप लोग याद कर लीजिए 3 प्रकार के होते हैं। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पे, यहाँ पे देखिए साइलिंग साइक्रोमीटर यूज टू मेजर, जो साइलिंग साइक्रोमीटर है वो किस चीज़ को नापने के लिए यूज किया जाता है। तो जो साइलिंग साइक्रोमीटर होता है उससे हम क्या नापते हैं, air velocity, rainfall, relative humidity, humidity यानी सापेक्षिक आर्द्रता, या रेडिएंट हीट यानी उज्ज्वल गर्मी। तो जो साइलिंग साइक्रोमीटर होता है उससे हम नापते हैं या मेज़र करते हैं रिलेटिव ह्यूमिडिटी यानी सापेक्षिक आर्द्रता। क्वेश्चन नंबर 19 है, the percentage of carbon dioxide यानी CO2 in air is, हवा में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रतिशत कितना है? Zero point zero zero three, zero point zero one zero one, ten percent या 15%। तो हवा में जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो कितना है? Zero point zero zero three percent है। क्वेश्चन नंबर 20 है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, factor responsible for air pollution and water vapour traps at the lower level of atmosphere smog is, वायु प्रदूषण और जल वाष्प के वायुमंडलीय स्मोक के निम्न स्तर पर फंसने के लिए जिम्मेदार कारक क्या हैं? अगर वेपर ट्रैप हो रही है उसके फंसने के जिम्मेदार कारक क्या हैं? लैक ऑफ एयर मूवमेंट यानी हवा की आवाजाही में कमी है, increase of humidity, temperature inversion या हीट ब्लैंड फिनोमिना। यहाँ पे आपका राइट आंसर है टेम्परेचर इन्वर्जन। जो टेम्परेचर इन्वर्जन होता है उसकी वजह से क्या हो जाता है आपका, जो एयर पॉल्यूशन वाटर वेपर जो है वो ट्रैप हो जाती है किसमें, लोअर लेवल एटमॉस्फेयर में स्मोक के रूप में। क्वेश्चन नंबर 21 है, which of the following is the weakest form of human self defence. Human self defence का इसमें सबसे कमज़ोर रूप क्या है? तो इसमें देखिए क्या, प्रोजेक्शन यानी प्रक्षेपण, रिएक्शन यानी प्रतिक्रिया, एक्टिंग एंड प्रिटेंडिंग यानी अभिनय और दिखावा करना, या क्राइंग यानी रोना। तो जो सेल्फ डिफेंस ह्यूमन का है उसमें रोना जो है ये इसको सबसे कमज़ोर माना जाता है कि आप रोने लगिए अपने बचाव के लिए और आपको छोड़ दिया जाए। क्वेश्चन नंबर 22 है, व्हाट इज़ फोबिया. फोबिया क्या है? तो आप सभी लोग जानते हैं फोबिया क्या होता है, फिर भी हम देखते हैं चार ऑप्शंस क्या क्या दे रहे हैं यहाँ पे। When a human become inactive, जब मनुष्य निष्क्रिय हो जाता है। When a human is involve in activity, जब कोई मानव गतिविधि में शामिल होता है। या ऑप्शन सी है when a human shows his courage, जब इंसान अपनी हिम्मत दिखाता है। या डी है when a human is in a stable of fear, जब मनुष्य भय के एक स्थिर स्थान पर होता है। इसी को हम क्या कहते हैं, फोबिया। तो ऑप्शन डी आपका क्या है, राइट आंसर है when a human is in a stable of fear, जब मनुष्य क्या हो, भय के एक स्थिर स्थान पर होता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, phobia. Question number 23, what type of behaviour is exhibited by human during childhood. बचपन में मानव द्वारा किस प्रकार का व्यवहार प्रदर्शित किया जाता है? बचपन में मानव द्वारा किस प्रकार का व्यवहार प्रदर्शित किया जाता है? एक्सक्यूज मेकिंग यानी बहाना बनाना, चीटिंग एंड कनिंग यानी धोखा और धूर्तता, ऑप्शन सी है डिक्टेटोरियल यानी तानाशाह टाइप का, ऑप्शन डी है ट्रांसपेरेंट एंड लविंग यानी पारदर्शी और प्यार भरा। तो बचपन कैसा होता है हमारा, चीटिंग एंड कनिंग टाइप का। हम चीट करते हैं, कभी बच्चा जो होता है छोटी छोटी बातों पे झूठ बोल देता है, सीखता हो बाहर से ही है लेकिन ऐसा बिहेव होता है।
क्वेश्चन नंबर 24 है, which of the following is a health education material. इनमें से कौन सा एक हेल्थ एजुकेशन मटेरियल यानी स्वास्थ्य शिक्षा सामग्री है? मास मीडिया यानी संचार मीडिया, रेगुलेटरी अप्रोच यानी विनियामक दृष्टिकोण, हेल्थ एजुकेशन अप्रोच यानी स्वास्थ्य शिक्षा का दृष्टिकोण, या प्राइमरी हेल्थ कोर अप्रोच यानी प्राथमिक स्वास्थ्य कोर दृष्टिकोण। तो यहाँ पे पूछ रहा है हेल्थ एजुकेशन मटेरियल, तो जो हेल्थ एजुकेशन मटेरियल और सबसे बड़ा अच्छा मटेरियल इसमें से कौन सा है, वो है आपका मास मीडिया यानी संचार media. Question number 25, which of the following was the first used antiseptic and disinfectant. इनमें से कौन सा एक पहला एंटीसेप्टिक और कीटाणुनाशक था? क्लोरीन, फिनाइल, आयोडीन या अल्कोहल। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है फिनाइल। फिनाइल जो था आपका सबसे पहला यूज किया जाने वाला एंटीसेप्टिक एंड डिसइंफेक्टेंट यानी कीटाणुनाशक था। क्वेश्चन नंबर 26 है, which is the process of killing all types of organism. सभी प्रकार के जीवों को मारने की प्रक्रिया कौन सी है? स्टरलाइजेशन यानी विसंक्रमण, डिसइंफेक्शन यानी कीटाणुशोधन, डिसइंफेक्टेंट यानी निसंक्रामक, या कंकरेंट डिसइंफेक्शन यानी समवर्ती कीटाणु शोधन। तो हर प्रकार के जीवों को मारने के लिए हम क्या करते हैं? स्टरलाइज करते हैं यानी विसंक्रमित करते हैं किसी चीज़ को। Option A sterilization is the right answer. Question number 27 है, which type of cancer can be prevented by vaccination. किस प्रकार के कैंसर को वैक्सीनेशन यानी टीकाकरण से रोका जा सकता है? कैंसर जो कि एक बहुत ही खतरनाक आपका कह सकते हैं बीमारी है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए है oral cavity cancer, option B है स्टमक कैंसर, ऑप्शन सी है सर्वाइकल कैंसर, या ऑप्शन डी है ब्लड कैंसर। तो जो टीकाकरण से रोक सकते हैं वो होता है आपका सर्वाइकल यानी ग्रीवा का जो कैंसर है, इसको हम टीकाकरण यानी वैक्सीनेशन के थ्रू रोक सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 है, which is the method for sputum disposal. थूक निपटान के लिए कौन सी विधि है? बर्निंग यानी जलाना, बॉइलिंग यानी उबालना, 5% क्रेसोल या फॉर्मेल्डिहाइड। तो यह जो थूक निपटान की प्रक्रिया यानी स्पुटम डिस्पोजल है वो है आपका 5% आप क्या करते हैं, क्रेसोल यूज करके कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 है, अब फर्स्ट डिग्री बर्न इज, पहली डिग्री जलना यानी फर्स्ट डिग्री बर्न क्या है? Option A involves only the top layer of skin, त्वचा की केवल ऊपरी परत को शामिल करता है। इज रेड एंड ब्लिस्टर्ड, लाल और फूला हुआ है। Option C destroys all layers of skin, त्वचा की सभी परतों को नष्ट कर देता है। या ऑप्शन डी है is the most serious of burns, जलने का जले का सबसे गंभीर है। तो फर्स्ट डिग्री बर्न होता है आपका जब ये सिर्फ टॉप लेयर ऑफ स्किन आपकी उसमें इन्वॉल्व होती है। क्वेश्चन नंबर 30 है, what causes anaphylactic shock. Anaphylactic सदमे का यानी शॉक का कारण क्या बनता है? चोकिंग यानी घुट, इंसेक्ट स्टिंग यानी स्पाइडर बाइट, या थर्ड डिग्री बर्न या हार्ट अटैक। तो एनाफिलेक्टिक जो बर्न शॉक का रीजन है वो होता है आपका insect sting on spider bites.
ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, व्हाट इज़ फर्स्ट एड, प्राथमिक चिकित्सा क्या है? तो प्राथमिक चिकित्सा क्या होती है हम सभी जानते हैं, फिर भी ऑप्शंस देख लेते हैं। कंप्लीटिंग प्राइमरी सर्वे यानी प्राथमिक सर्वेक्षण पूरा करना, the first help given to the victim of an accidental, दुर्घटना के शिकार व्यक्ति को पहली मदद, accessing a victim vital signs, पीड़ित के महत्वपूर्ण लक्षणों का आकलन, या treating a victim for shock, पीड़ित के शॉक का इलाज करना। तो फर्स्ट एड जैसा नाम है ना, फर्स्ट एड मीन्स सहायता, तो यही आपका यहाँ पे राइट आंसर है, to the first help given to the victim of an accidental. Doctor तक या मेडिकल तक पहुँचने से पहले जो भी आप उसको सबसे पहले एड यानी हेल्प देते हैं या मदद करते हैं या ट्रीट करते हैं, उसी को हम फर्स्ट एड बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, how do you check for breathing, आप सांस लेने की जांच कैसे करते हो? लुक फॉर राइजिंग चेस्ट यानी बढ़ती छाती को देखते हैं, लुक लिसन एंड फील, देखो सुनो और महसूस करो, feel with the check, check से महसूस करें, या लिसन यानी बात सुनो। तो हम कैसे सांस कोई ले रहा है नहीं ले रहा, कैसे फील क्या करेंगे, देखेंगे सुनेंगे और फील करेंगे तो हमको पता चल जाएगा सांस चल रही है या नहीं चल रही है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। Question number thirty three, which of the following can cause a stroke, इनमें से कौन स्ट्रोक का कारण बन सकता है? A blood clot is an artery in the brain, एक रक्त का थक्का मस्तिष्क में, या a blood clot in an artery in the heart, a blood clot in an artery in the leg, या blood clot in artery in the lungs. तो ब्रेन जो स्ट्रोक का रीजन बन सकता है वो कहाँ होता है आपका? स्ट्रोक अगर आपको हो रहा है तो ब्रेन ही उसका एक रीज़न होता है। तो यहाँ पे a blood clot is an artery in the brain is a right answer होगा आपका। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, which of the following is poor in carotene, carotene में निम्न में से कौन सा खराब है? पोटैटो यानी आलू, टोमेटो यानी टमाटर, कैबेज यानी पत्ता गोभी, या स्पिनाच यानी पालक। तो यहाँ पे पोटैटो जो होता है वो आपका कैरोटीन में सबसे पुअर है यानी सबसे खराब है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, the most important practice in reducing the transmission of infection us agents which causes H A I is, H A I का कारण बनने वाले एजेंटों के संक्रमण को कम करने में सबसे महत्वपूर्ण अभ्यास है। Washing your hand after using toilet, washing your hand when they are visibly soiled, carrying out hand hygiene frequently using the correct technique, या washing your hand before using the toilet. तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है carrying out hand hygiene frequently using the correct technique, यानी सही तकनीक से हमें क्या करना है, हाथ की बार बार सफाई करते रहनी है, जिससे हम क्या कर सकते हैं, जो ए एच आई का कारण बनने वाले एजेंट संक्रमण है उसको हम कम कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, which of the following contraceptive methods protects from pregnancy for longest duration. जनसंख्या में जो जन्म की संख्या के रूप में कब क्वेश्चन इसमें थोड़ा सा मिस्टेक है हिंदी वाला, इस पर आप मत जाइएगा। यहाँ पे ऑप्शंस हम लोग देख लेते हैं, vaginal ring, D M P A, Norplant या प्रोजेस्टासर्ट। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है नोरप्लांट, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 37 है, which of the following pulses has highest protein content. इनमें से किस दाल में सबसे ज़्यादा प्रोटीन की मात्रा होती है? सोयाबीन में, रेड ग्राम यानी अरहर में, बेंगल ग्राम यानी और ब्लैक ग्राम यानी काले चने में। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है सोयाबीन। जो सोयाबीन की दाल होती है उसमें आपका सबसे ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 38 है, what should people use to clean their dirty hair. जो डर्टी हेयर हैं यानी गंदे बाल हैं उनको साफ करने के लिए लोग क्या इस्तेमाल करते हैं? क्लिपर्स, शैम्पू, मिरर या मेकअप। तो शैम्पू ही करते हैं हम बालों में, बालों को क्लीन करने के लिए। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 39 है, in what stage of demographic cycle is India today. आज भारत किस जनसांख्यिकीय चक्र के चरण में है? लो स्टेशनरी यानी कम स्थिर, हाई स्टेशनरी यानी उच्च स्थिर, अर्ली एक्सपेंडिंग यानी प्रारंभिक विस्तार, या लेट एक्सपेंडिंग यानी देर से विस्तार। तो हम लोग करंट टाइम में कहाँ पे हैं? ऑप्शन डी यानी लेट एक्सपेंडिंग में इंडिया आज फॉल करता है। क्वेश्चन नंबर 40 है, what should a casualty with a severe allergy carry at all times. गंभीर एलर्जी के समय हर समय हताहत होने वाले यानी होने वाले व्यक्ति को क्या करना चाहिए? इंसुलिन, एस्पिरिन, एड्रेनालाइन या एसिटामिनोफेन। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है ऑप्शन सी एड्रेनालाइन। तो ये आपके 40 क्वेश्चन थे जो कि आप ही के रिक्वेस्ट पे कुछ कमेंट्स आए थे, जिनकी रिक्वेस्ट पे हमने वीडियो बनाया था। आप इनको देख लीजिए, प्रीवियस ईयर्स में यही क्वेश्चंस आए थे, ऐसे ही क्वेश्चन सेम आए थे। तो आपका इस बार का भी अगर एग्जाम होगा तो आई होप उसमें आपको इससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और जिस भी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए आप कमेंट करके हमको ज़रूर बताइए, उस पर भी हम बनाने की कोशिश करेंगे मॉडल पेपर्स। वीडियो पसंद आई तो do like and subscribe the channel और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, जिससे कि उनको भी इसका पूरा फ़ायदा मिल सके। Thank you very much.